अससलाम अलेकुम गाइस इस वीडियो में चेप्टर नमबर 10 स्टार्ट करते हैं और चेप्टर नमबर 10 से पहले क्यों खास टॉपिक नहीं थे जो मैं कवर करवाओं बस कुछ ट्रिग्णोमेट्रिक आइडेंटिटीज हैं वो इंशालला कवर करवाओंगा और फिर हम एक्स अब एक वर्ड होता है जिसको हम बोलते हैं आइडेंटिटीज या आइडेंटिटी और एक आप वर्ड आम तरुपे एक्वेशन सुनते हो तो अच्छा सवाल हो सकता है कि इनके देमेंड डिफरेंस क्या है तो अगर आप किसी भी एक्वेशन को कंसीडर करोगे अभी तो सब्सक्राप्रों का इतना एक्वेशन से पाला नहीं बढ़ा सेकेंडर में आप बहुत अच्छे तरीके से एक्वेशन को डील करोगे लेकिन अभी भी आप में चैप्टर नूमर 3 में काफी एक्वेशन के बारे में बढ़ा गया है तो अगर मैं सिर्फ आपको एक्वेशन गिवेशन देदू मतलब कोई बढ़ा एक्वेशन ये वाली है ठीक है मुझे नहीं पता इसके रूड से यह आले हैं कॉम्प्लेक्स जो भी है मेरे पास एक्वेशन है एक्वेशन को सैटिस्वाइ करने का मतलब यह होता है कि अगर आप वैलीबल की कोई भी वैल्यूस दा पर आके लेट से इसकी बन रही है अगर मैं X की जगा वन पूट करो तो यह क्या हो जे़का वन एक्स की जगागा यहां पर आप यहां पर जाएगा मानस 2 पलस बन वान एक्स की वैल्यू अगर मैं वन फूट कर रहा हूं तो 1 का square 1 इधर x की जगा 1 put करूँगा तो minus 2 1 से multiply आगे minus 2 plus 1 तो देखो 1 plus 1 2 और 2 minus 2 0 तो 0 equal to 0 आगे इसका मतलब है यह वानी value जो है वो satisfy कर रही है इसको ठीक है लेकिन हर value satisfy नहीं कर सकती यह मैंने x equal to 1 put कि है अगर मैं x equal to 2 put करता हूँ वो satisfy नहीं करेगी put करो 2 का square 4 और 2 इससे multiply होगा 2 का square 4 और 2 को जब 2 से आप multiply करोगे तो minus 4 plus 1 तो इस satisfy नहीं कर रही है क्यूंकि left hand side पे 1 आ रहे है और right hand side पे 0 आ रहे है इसका मतलब है यह satisfy नहीं कर रही है तो equation में specific values जो हैं वो satisfy करती है जो भी unknown होता है यह मैंने 1 unknown में लिखी है equation इसी तरह 2 unknown में भी आ सकती है x plus 2y equal to जो भी है तो जो भी variable है आपकी equation में अगर वो specific value पे satisfy कर रहा है तो उसको माम तोर पे equations बोलते हैं और identities यह होता है कि जिसमें हर value satisfy कर रही होती है जैसे एक identity यह बड़ी मशूर identity है cos square theta plus sin square theta 1 के बराबर है इसके अंदर आप theta की कोई भी value पुट कर दो यह हमेशा satisfy करेगी let's say अब theta 30 degree, 45 degree, 60 degree कुछ भी पुट कर दो left hand side, right hand side के बराबर आजेगी करके देख लोना तो equation यह होती है जिसमें particular कुछ values जो होती है specific values वो satisfy करती है satisfy का मतलब left hand side, right hand side के बराबर आती है अगर आप put करो और identities वो होती है कि जिसमें आप कोई भी value पुट कर लो सब values के लिए वो satisfy करेगी यह में theta की जगा कुछ भी put कर दो कोई भी angle पुट कर दो आंसार हमेशा इसका one के बराबर आरेगा तो अब तो आप लों को समझा आगा कि identities बोलते हम किनको है अब थोड़ी प्रूफ कर लो यह basically तीन identities हैं जिनको आपने सीखना है याद करना है वो है क्या आपने अच्छा मेरी आवास थोड़ी बैठी वी है तो शायद आप लों को थोड़ा मसला हो रहा हो लेकिन I hope मेरा माइक्रोफ़न मसला ना करें कभी कभी मसला कर जाता है वो आपको यूनिट करल में आपने इक चीज पढ़ी है वो क्या है कि X 2 स्क्वाइर प्लस Y 2 स्क्वाइर इगल टू 1 के बराबर होता है मैंने बताया यूनिट करकिल में x क्या होता है cos theta के बराबर होता है और y क्या होता है sin theta के बराबर होता है अगर आपने मेरी वीडियो नहीं देखिए तो जाके देखले ना chapter number 9 में start में मैंने पूरी basic cover की भी है chapter number 9 के दा तो आप देखले ना आपको समझ आजेगी तो x की value cos theta y की value sin theta अगर आप x की जगा cos theta put करो x का square मतलब cos का square और y की जगा sin put करो तो y का square मतलब sin square तो यह identity आपके पस आजेगी cos square theta plus sin square theta किसके बराबर होगा 1 के बराबर होगा ठीक है यह पहली identity है उसके बाद इसी से बाकिदो हमने derive की है कैसे अगर आप इस identity को तो दोनों तरफ से left hand side right hand side divide कर दो cos square theta अच्छा आप दोनों तरफ से divide करोगे एक तरफ सी divide नहीं कर सकते है अगर मैं बोलू ना कि मैं left hand side सिब divide करो तो वह खलत होताएगा अगर मैं एक तरफ काम करना चाहरो ना तो पर मैं multiply divide करूँगा लेट से right hand side में ने कुछ नी करना सिर्फ फ्लाट फिन साट पर करना है तो अब मैं क्या बोलूँगा मैं बोलूँगा multiply divide करो पैसी जीज बता रहो स्वाल में कोई काम नहीं है लेकिन अगर आप एक operation करना चाहरे हो सिर्फ divide करना चाहरे हो और नहीं के निचे भी cos square यह तो हो जाएगा वन आपको मैं बताया वह अचा कुछ chapter number 10 को solve करने से पहले कुछ basic जो मैंने आप लोग को trigonometric ratios बताएं में उनको आपने याद रखने उनके reciprocal बी उनको याद रखने उसमें से जो ज़्यादा तर फॉर्मिले यूज होंके मैं आपको बता जेता हूं sin theta cos theta को पोई फॉर्मिला नहीं है tangent theta का formula आजए का एक tangent theta तेटा के दो फॉर्मिले बन जाएंगे tangent theta बराबर होता है one over cot theta के भी इसी तरह जो sin theta है उसको एक ही formula आप कह सकते हो sin theta बराबर है one over cos theta के और यहीं से आपके पास दूसरा मरुख भी हो सकता है जैसे sin theta बराबर है one over cos theta के तो cos theta बराबर हो जगा one over sin theta के cos theta को इधर लिजाओ sine को इधर लिजाओ इसी तरह अगर tangent theta one over cot के बराबर है तो cos theta 1 over tangent theta के बराबर हो जगा और एक और क्या बनता है कि cos theta बराबर है 1 over sec theta के असल में पहले में सब लिखवा चुकों इसलिए बस आप लोगों चल्दी बता रहु है और यहां से एक और चीज भी हो सकती है कि sec theta बराबर है 1 over cos theta के एक तो यह 3 basic formula आपने आद करने है इसे आप 3 और बना सकते हो मतब cos बराबर है 1 over sec तो sec बराबर हो जगा 1 over cos के तो total 6 तो आपने यह आद करने है इस तरह उसके बाद 2 extra आद करने है कि sin theta over cos theta तो cos theta हो जाएगा cos theta over sin theta यह उन्हें पेली भी लिखवाएवे थे अभी लिखवारों अपने पास note कर लेना और उसके बाद chapter number 10 को solve करना यह आपको formula सारे याद होने चाहिए और यह तीन identities आपको याद होनी चाहिए 10.1 और आगे आपने chapters अगर solve करने है कॉस square theta divided by cos square theta 1 होता है sin over cos क्या होता है? tangent के बराबर होता है साइन square over cos square क्या हो जाएगा? tangent square के बराबर हो जाएगा मद्ब apples this sin square over cos square है, आप दोनों तरफ squaring कर लो इस तरफ squaring करोंकर टू आ जाएगा और जब दोनों पे squaring करोंकर तो square sine के पर भी आएगा और स्क्वाइर कॉस के पर भी आएगा तो साइन स्क्वाइर ओवर कॉस स्क्वाइर बराबर हो जाएगा टेंजिन स्क्वाइर के और वन ओवर कॉस अगर आप यहां से निकालो सेक को दे लिजो कॉस को दे लिया हो तो सेक बराबर होता है वन ओवर कॉस के अगर यहाँ हो 1 over cos square तो यहाँ पर क्या होजाएगा सेग square तो 1 over cos square बराबर होजाएगा सेग square theta के मैं बता देता हूँ कि आम तब लोगों के comment आते हैं सर आप उपर की बाते बता रहे हैं मैं उपर की कब से बाते बताने लगें मैं तो इतने नीचे लेविल पर आके समझा रहा होता हूं खैर ये बोल रहा हूं है कि सेक थीटा बराबर है वन अबर कॉस थीटा के अगर मैं दोनों तरह स्क्वाइरिंग कर लो तो इसके अपर भी स्क्वाइर आजएगा और इधर भी अगर मैं स्क्वाइर तो 1 रहता है और स्क्वाइर कोस स्क्वाइर के उपर आजएगा तो 1 और कॉस स्क्वाइर बराबर है सेक की स्क्वाइर दीटा के इसके जगा पर ये लिख दिया तो ये second identity है जो आपको याद करनी है कि 1 प्लस टेंजन स्कॉयर बराबर है से के स्कॉयर थीटा है उसके बाद दुबारा जो आपकी यह वारी आइडिनिटी थी पहले आपने कॉस स्कॉयर से डिवाइड किया था अब इसको आप साइन स्कॉयर से डिवाइड कर दो तो cos² के निचे भी sin², sin² के निचे भी sin² और 1 के निचे भी sin² आजाएगा cos over sin cot θ वोता है cos² over sin² cot² के बराबर हो جाएगा नज है cos² over sin² cod² θ वोता है sin² divided by sin² 1 के बराबर हो जाएगा और आपको पता है के अचा यहसे अगर मैं cos 1 θ की वेली निकालो इसको दर ले। आँ, साइन को नेए लिँचे ले आए तो कोसाइक त्विटा बिदा बिदाबर हो जाएगा 1 ओबर साइन के अब एक चीज़ मैं बता दू कि यह अरिजनल सवर्ड करने से पहले है ठीक है इनको हम डिराइब भी कर सकते हैं जो आपको सवाल में करने भी बढ़ेगी तो इस वाली आइडेंटिटी है तो इस वाली आइडेंटिटी आप खेलो के किस तरह अगर मैं यहां से साइन स्क्वाइर को दर ले जाओ यहां पर पॉजिटिव रवांद है कि नेगेट स्कुएर बराबर हो जाएगा अगर को स्कुएर इदर पॉजिटिव है है अधर जाके नेगेटिव हो जाएगा तो इस वाली से हम मजीद 2 निगाल सकते हैं identity इसी तरह इस से अगर मैं खेलू तो इसमें लेट से अगर मैं टेंजन स्कॉार की value निगालू तो क्या मेरे पास आएगी अगर मैं 1 को अधर ले जाओ तो वो negative हो जाएगा तो तो टेंजन स्कॉार बराबर हो जाएगा सेक स्कॉार थीटा माइनस बनके एक और तरह भी मैं कर सकता हूँ कि अगर मैं सिर्फ टेंजन स्कॉार को उदर ले जाओ तो टेंजन स्कॉार की अधर नेगेटिव हो जाएगा और इदर क्या बच जाएगा सिर्फ 1 अगर मैं टेंज स्कार जाके नेगेटिव हो जाएगा तो सेक स्कार थीटा माइनस टेंजन स्कार थीटा तो एक और आइडेटिटी आपके पास आगी कि सेक स्कार थीटा माइनस टेंजन square theta 1 के बराबर हो पर तो आम तोर पर इससे हम दो यह identity बनाते हैं और इससे भी हम इहीं बना सकते हैं जैसे कॉट square को अच्छा सबसे पहले आप क्या काम करो कि 1 को दले जाओ तो कॉट square theta बराबर हो जाएगा को secant square theta minus 1 के एक तो यह बना सकते हो दूसरी हो इसी के pattern पर आप बना दो कि आप कॉट square को दले जाओ तो 1 बराबर हो जाएगा को sec square theta minus कॉट square theta तो इन तीन से मजीद हमने 6 बना ली तो इससे आप को खेलना आना चाहिए कि आपने सवाल कि according किस तरह इनको change करना है किस तरह इनको solve करना है